शेगांव शहर में प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल के डॉक्टर सचिन सांगले ने छह साल की बच्ची के आहार नलिका में फंसा पाँच रुपए का सिक्का निकालने में बिना शस्त्रक्रिया से सफलता प्राप्त। बताया जा रहा है कि जलगांव जामोद तालुका के दुर्गम आदिवासी भागों में पिंगरा गांव में रहने वाली संगीता दलसिंह उम्र पाँच साल की बालिका ने खेलते खेलते पाँच रुपए का सिक्का निगल लिया। वह सिक्का बालिका की आहार नलिका में फंस गया, जहां बालिका को तकलीफ होना शुरू हुई। इस पश्चात बालिका मरीज को जलगांव जामोद के बाल रोग तज्ञ डॉक्टर संदीप वाकेकर के अस्पताल में परिजनों ने लाया। तुरंत ही डॉक्टरों ने एक्सरे निकाला। एक्सरे में बालिका की आहार नलिका में पाँच रुपए का सिक्का फंसा हुआ दिख रहा था। बालिका की तकलीफ पड़ने से डॉक्टरों ने शेगांव के प्रसिद्ध बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सचिन सांगले के प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल रेफर किया गया। डॉक्टर सांगले ने समय सूचकता को देखकर बालिका की बिना शस्त्रक्रिया करते हुए फोलिस कैथेटर इंस्ट्रूमेंट से पाँच रुपए का सिक्का निकालने में सफलता प्राप्त की। बताया जा रहा है कि ऐसी ही घटना एक मरीज की आहार नलिका में बटन बैटरी सेल फंसा हुआ निकाला गया था, जिससे प्रसिद्ध बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सचिन सांगले ने कई मरीजों की जान बचाई। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजभिये की रिपोर्ट।